उत्पादक समूह में कार्यकारी समिति का गठन। कार्यकारी समिति में चयन या मतदान प्रक्रिया के आधार पर चुने गए 10 सदस्य शामिल होते हैं। कार्यकारी समिति प्रत्येक महीने में कम से कम दो बार बैठक करना चाहिए। कार्यकारी समिति की मुख्य कार्य हैं व्यावसायिक योजनाओं का अनुमोदन और कार्यक्रम कार्यान्वयन की समीक्षा करना, वार्षिक लेखा खाता विवरण का अनुमोदन करना, उत्पादक समूह की बैठकें आयोजित करना, दिन प्रतिदिन के प्रबंधन के लिए सभी प्रमुख नीति और व्यावसायिक निर्णय लेना, उप समितियों के काम का समन्वय करना और उत्पाद संबंधित आपूर्ति और उपज की मार्केटिंग सहित व्यावसायिक संबंधों की सुविधा प्रदान करना, कार्य योजनाएं और बजट तैयार करना, हितधारक के साथ संपर्क मजबूत करना, सदस्यों के लिए प्रशिक्षण और एक्सपोजर यात्राओं का आयोजन करना। उत्पादक समूह में कार्यकारी समिति को दो उपसमिति से बांटा जा सकता है। पहला, खरीद और विपणन समिति। दूसरा, योजना और निगरानी समिति। प्रत्येक समिति में पांच सदस्य होंगे जिन्हें उत्पादक समूह के सदस्यों द्वारा चयन या मतदान प्रक्रिया द्वारा चुना जाएगा। खरीद और विपणन समिति की भूमिका। उत्पादक समूह के सदस्यों के लिए उत्पाद संबंधित आपूर्ति को पूरा करना। जब भी आवश्यक हो, समिति द्वारा सामुदायिक खरीद प्रक्रिया को सुविधाजनक बनाना। किसान की फसलों का बीमा करना। समिति उपज की खरीद, छंटाई, ग्रेडिंग, पैकेजिंग, पारगमन सुविधा, दर का निर्धारण और अंतिम विपणन और लाभ का वितरण के लिए भी जिम्मेदार है। समिति की भूमिका उत्पादन बढ़ाने के लिए उत्पादकों के लिए आवश्यक क्षमता वर्धन प्रशिक्षण कार्यक्रम की व्यवस्था करना भी है, क्योंकि एकत्रीकरण की मात्रा उत्पादन की गुणवत्ता पर निर्भर नहीं करती है। यह समिति बेहतर उत्पादन के लिए अपनाई जाने वाली नई प्रौद्योगिकी पद्धतियों के बारे में किसानों के प्रशिक्षण के लिए जिम्मेदार है। योजना और निगरानी समिति की भूमिका। इस समिति में चयन या मतदान प्रक्रिया द्वारा उत्पादक समूह से चुने जाने वाले पांच सदस्य भी शामिल होंगे। कुछ महत्वपूर्ण काम जैसे बाजार सर्वेक्षण करके कच्चे माल या किसी भी इनपुट की खरीद करना, फसल पूर्व योजना के लिए कैलेंडर तैयार करके योजना बनाने में आवश्यक कदम उठाना, उत्पादन की लागत को कम करने और उत्पादन आकार की रणनीति बनाने के क्षेत्रों की भी योजना बनाना, साप्ताहिक आधार पर अभिलेखों की पुस्तकों की जांच करना और स्टॉक का भौतिक रूप से सत्यापन करना, तदनुसार एक रिपोर्ट प्रस्तुत करना और पदाधिकारियों द्वारा कार्रवाई करना।